Hello everyone, welcome to Nalanda IAS Academy. और चलिए शुरू करते हैं Chapter 6 जो कि है पृथ्वी के प्रमुख स्थल रूप। अब आपने पृथ्वी के बारे में जाना, पृथ्वी में क्या क्या है, वायुमंडल, स्थलमंडल, जलमंडल, ये भी देख चुके हैं। अब स्थल पे क्या क्या आपको मिलता है ना, वो आपके इस चैप्टर में डिस्कस किया गया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो यहाँ हमें क्या देखने को मिलता है, कह रहे हैं कि आपने इसमें कुछ स्थल रूपों को जरूर देखा होगा, बिल्कुल जी देखा है। चित्र 6.1 में जो है ना, ये यहाँ पर आपको दिखाया गया है कि ये जैसे आपका ये चित्र है, यहाँ पर आपको दिखेंगे पर्वत, फिर आपको पर्वत श्रृंखलाएं जब एक साथ काफ़ी सारे मिलते हैं तो उन्हें श्रृंखला कहते हैं, रेंजेस जिसे हम कहते हैं। ये है आपके पठार जो कि टेबल टॉप की तरह है। फिर अगर हम आगे देखें तो यहाँ पर आपको झीलें देखने को मिलेंगी, ये आपकी बर्फीली नदियाँ हैं, ये आपका मैदान वाला पार्ट है, है ना, और यहाँ पर ये छोटी छोटी पहाड़ियाँ भी हैं, ठीक है। तो आपको ये सारे स्थल के ऊपर ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। ओके जी, बहुत अच्छी बात है, हमें सब कुछ दिख रहा है यहाँ पर इस चित्र में। तो कह रहे हैं कि आप देखेंगे कि पृथ्वी की सतह ना सभी जगह एक समान नहीं है, बिल्कुल सही बात है, एक समान नहीं है। पृथ्वी पर अनगिनत प्रकार के स्थलमंडल है, ठीक है जी, अनगिनत प्रकार के स्थलमंडल हैं। ओके, तो पृथ्वी पर जब अनेक अनगिनत प्रकार के स्थल रूप हैं तो स्थलमंडल के कुछ भाग ऊंचे, कुछ नीचे और कुछ समतल हैं, ठीक है जी। ओके, तो ये स्थल रूप दो प्रक्रियाओं के परिणाम स्वरूप बनते हैं। पहला, आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि मैदान जिस पर आप खड़े हो ना, उसमें धीरे धीरे गति हो रही है, ठीक है, और पृथ्वी के लगातार गति, आपके जो पृथ्वी है ना, इसमें लगातार गति हो रही है। बहुत अच्छी बात है, आप सबको पता है कि ज़्यादातर चीज़ें क्या है वो चलायमान है, गतिमान है। तो प्रथम या आंतरिक प्रक्रिया के कारण, मतलब जो इसके इंटरनल में जो काम हो रहा है, प्रक्रिया हो रही है, बहुत से स्थानों पर पृथ्वी की सतह कहीं ऊपर उठ जाती है तो कहीं धंस जाती है, ठीक है। अब यहीं पर साथ में इन्होंने कहा है कि पहाड़ी वह स्थलीय भाग है जो कि आसपास की भूमि से ऊंची होती है, उसे हम क्या कहते हैं, पहाड़ी। अगर छह सौ मीटर से अधिक ऊंचाई या खड़ी ढाल वाली पहाड़ी को हम क्या कहते हैं, पर्वत कहते हैं। उसकी एक शिखर होगी, उसे पर्वत कहते हैं, पहाड़ी कहते हैं। अच्छा, 8000 मीटर से ऊंचे वाले को हम क्या कहते हैं, पर्वत। 8000 से नीचे वाले को क्या कहते हैं, पहाड़ी। ओके, तो चलते हैं आगे और देखते हैं। यहाँ पर इन्होंने प्रायद्वीप भी बताया है जो कि तीन तरफ पानी से घिरा हुआ है। फिर आपकी क्या है यहाँ पर, ये स्थल संधि है जो इन दोनों को जोड़ रही है। और यहाँ पर आपकी कुछ वितरिकाएं हैं, जैसे कि पानी को जो डिफरेंट डिस्ट्रीब्यूटरीज होती है, ये नदी का मुहाना है जहाँ नदी आके गिर गई है, ठीक है। ये आपका समुद्र है, ये आपका आइलैंड है जिसे हम द्वीप कहते हैं। ओके, ये आपकी जल संधि है। चलिए चलते हैं आगे और देखते हैं कि ये कह रहे हैं कि दूसरी या बाहरी जो प्रक्रिया है ना, जिसके कारण जो बनने और टूटने की प्रक्रिया होती है आपके स्थल पे, तो पृथ्वी की सतह में के टूट कर घिस जाने को क्या हम कहते हैं, जैसे कुछ टूटा या घिस गया, तो टूट कर अगर कुछ घिस गया तो उसे हम क्या कहते हैं, अपरदन होना, ठीक है। अपरदन की जो क्रिया है ना के द्वारा सतह नीची हो जाती है। ऑफकोर्स जो चीज़ घिसेगी तो नीची होगी ना, और निक्षेपण की प्रक्रिया के द्वारा इनका फिर से निर्माण होता है, मतलब कुछ टूट के कुछ कहीं जमा हो गया और जब जमा हो गया तो उससे कुछ नई चीज़ बन गई। तो ये दो प्रक्रियाएं जो है होती कैसे है, तो बहते हुए पानी के थ्रू होगी या आपकी हवा करेगी या आपकी बर्फ करती है, ठीक है जी। किसी चीज़ को घिसना या एक जगह से दूसरी जगह ले जाके इकट्ठा करना, कौन कर रहा है, बहता हुआ जल, वायु या बर्फ।
ये विभिन्न स्थल रूपों को उनकी ऊंचाई और ढाल के आधार पर हम क्या करते हैं, तो इसको या तो पर्वत, पठार या मैदान के नाम से जानते हैं, या इनका वर्गीकरण इस तरह से करते हैं, पर्वत, पठार और मैदान। तो सबसे पहले बात करते हैं पर्वत की। आपको पता है पर्वत क्या है, तो पृथ्वी की सतह की प्राकृतिक ऊंचाई है। क्या है? पृथ्वी की सतह पर कुछ प्राकृतिक ऊंचाई है। तो पर्वत का शिखर ना छोटा तथा आधार चौड़ा होता है, मतलब नीचे से चौड़ा होगा, ऊपर ऐसे करके पतला हो जाता है, इसे हम कहते हैं पर्वत। आसपास के क्षेत्र से ऑफकोर्स ये बहुत ऊंचा होगा। कुछ पहाड़ बादलों से भी ऊंचे लगते हैं। जैसे जैसे आप ऊंचाई पर जाएंगे, जलवायु क्या होती है, पर्वतों पर जितना आप ऊपर जाते हो उतनी ठंडी होती जाती है। तो ये कुछ आपको फैक्ट्स बता रहे हैं पर्वतों के बारे में। कुछ पर्वत पर ना हमेशा बर्फ जमी रहती है या बर्फ की नदियां होती हैं, और ये जो बर्फ की नदियां हैं ना उन्हें हम कहते क्या हैं, तो उन्हें हम हिमानी कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं? हिमानी। यहाँ कुछ ऐसे पर्वत भी हैं जो समुद्र के भीतर हैं, समुद्र के अंदर भी पर्वत हैं। आप उनको देख तो नहीं सकते, ऑफकोर्स आपको उनको देखने के लिए नीचे पानी में उतरना होगा। कठोर जलवायु होने के कारण क्या होता है कि पर्वतीय क्षेत्रों पर बहुत कम लोग निवास करते हैं। एक तो देखिए ऊपर की चढ़ाई, ऊपर से वहाँ पर जो आपका जो हम कहेंगे कि मौसम जो है वो आपके अनुकूल नहीं होता, तो इसीलिए वहाँ पर क्या है, बहुत कम लोग रहते हैं। और अगर हम धरातल या खड़ी ढाल वाला होता है तथा कृषि योग्य भूमि की भी वहाँ पर कमी होती है, तो जहाँ पर आप कृषि नहीं कर सकते तो खाने की भी आपको कमी होगी, इसीलिए वहाँ पर क्या होता है, पर्वतीय क्षेत्र पर काफ़ी कम लोग बसते हैं। अब पर्वत की जो एक रेखा होती है ना, ये उसके क्रम में व्यवस्थित हो सकते हैं। पर्वत जो है एक साथ कुछ क्रम में व्यवस्थित हो सकते हैं, इसे हम क्या कहते हैं, श्रृंखला, या हिंदी में क्या कहते हैं, ओ सॉरी हिंदी में श्रृंखला और इंग्लिश में इनको क्या कहते हैं, रेंजेस। ठीक है जी। तो पर्वत जब श्रृंखला में हो तो उसे हम क्या कहते हैं, रेंजेस कहते हैं, या पर्वत जब लाइन से हो तो उसे हम क्या कहते हैं, रेंजेस या श्रृंखला। बहुत से पर्वतीय क्षेत्र क्या होते हैं, समानांतर श्रृंखलाओं में ऐसे इस तरह से होंगे और ये काफ़ी सैकड़ों किलोमीटर तक फैले होते हैं। तो इनके कुछ एग्जाम्पल हैं जो आपके समानांतर जो है फैले हुए हैं और श्रृंखलाओं में, तो उनके एग्जाम्पल हैं, जैसे हम बात करते हैं हिमालय की, एल्प्स की, एंडीज़ की। तो एशिया में क्या है, हिमालय। वहीं आपका एल्प्स कहाँ है, तो यूरोप में। और आपके दक्षिण अमेरिका में कौन सा है, तो वो है आपका एंडीज़। ठीक है, तो ये आपको इन्होंने ये भी बता दिया कि कौन सा कौन से आ, कहें कि महाद्वीप में पड़ेगा, महाद्वीप में पड़ेगा। ओके, अब हम बात करते हैं प्रशांत महासागर में स्थित है मोनोकी पर्वत। कौन सा? मोनोकी पर्वत। या ये कहाँ पर है, तो हवाई द्वीप पे है, हवाई आइलैंड पे है। तो सागर की सतह के नीचे स्थित है ये आपका मोनोकी पर्वत। इसकी ऊंचाई कितनी है, तो ten thousand two hundred five यानी कि दस हज़ार दो सौ पाँच मीटर है। और एवरेस्ट शिखर से भी इसकी ऊंचाई क्या है, ज़्यादा है। तो चलते हैं आगे। अब हमने ये तो देख लिया कि पर्वत है, यहाँ पर जो मौसम है वो थोड़ा ठंडा होता है, ऊपर जितना आप जाएंगे बर्फ़ भी कई जगह पे जमी होती है, और यहाँ पर ये मौसम मतलब रहने के लिए अनुकूल भी नहीं होता है। यहाँ पर आपकी खेती भी आप कम कर सकते हैं, है ना, खेती के लिए आपको प्रॉपर सतह नहीं मिलती है, तो आपके रहने के लिए ये अनुकूल नहीं होता, इसलिए लोग यहाँ पर कम रहते हैं। अब हम बात करते हैं कि पर्वत कितने प्रकार के होते हैं। तो पर्वत तीन प्रकार के होते हैं। एक है आपका वलित पर्वत, दूसरा है भ्रंशोत पर्वत, और तीसरा है आपका ज्वालामुखी पर्वत। ठीक है, इग्नियस, सेडिमेंट्री और जो तीसरा था आपका मेटामॉर्फिक, उसी की बात की जा रही है। तो हिमालय या एल्प्स जो है ना, ये क्या है, वलित पर्वत है। हिमालय और एल्प्स क्या है आपके, वलित पर्वत है।
जिनकी सतह कैसी है, ऊबड़ खाबड़ है। शिखर कैसा है तो शक्वाकार है। भारत की अरावली श्रृंखला जो है ना, वो विश्व की सबसे पुरानी श्रृंखलाओं में से है। विश्व की सबसे पुरानी श्रृंखला जो है, वलित पर्वत की सबसे पुरानी श्रृंखला कौन सी है, तो वो है अरावली। अपरदन के क्रिया इसमें हो रही है, इसके कारण क्या है, इसकी श्रृंखला जो है घिस गई है, ठीक है। बहुत पुराना है तो पुरानी चीज़ क्या होती है, घिसती है, तो ये घिसता जा रहा है। तो उत्तरी अमेरिका के जो अपलेशियन और जो रूस में है, उत्तरी अमेरिका के अपलेशियन और रूस के जो यूराल माउंटेन है, ये क्या है, तो ये गोलाकार दिखाई देते हैं और इनकी ऊंचाई भी कम है। तो ये बहुत पुराने वलित पर्वत हैं। पुराने वलित पर्वत में कौन कौन सा आएगा, एक तो आएगा यूराल और आपका अपलेशियन, ठीक है जी। तो आप सिर्फ अरावली ना याद रखें, आपसे अगर कोई बाहर का पूछा जाए तो ध्यान रखना उत्तर अमेरिका का अपलेशियन और आपको रूस के यूराल माउंटेन का भी नाम लेना है। इनकी ऊंचाई भी क्या है, धीरे धीरे कम होती जा रही है क्योंकि ये घिसते जा रहे हैं। बात करते हैं, जब बहुत बड़ा भाग टूट जाता है ना या उधरवाकार रूप से विस्थापित हो जाता है तो कुछ ऊपर निकल जाता है और कुछ आपका भाग नीचे धंस जाता है। तो इनको हम क्या कहते हैं, इनको हम कहते हैं भ्रंशोथ पर्वत। क्या कहते हैं, भ्रंशोथ पर्वत। अब हमने क्या कहा कि कुछ आपका नीचे धंस गया, कुछ आपका ऊपर उठ गया है। तो जो ऊपर उठा भाग है ना उसे हम कहते हैं हॉर्स्ट, उत्खंड। क्या कहते हैं, हॉर्स्ट। और नीचे वाले को क्या कहते हैं, द्रोणिक, जिसे हम कहते हैं ग्रेबन। याद होगा आपको, हमने इंग्लिश मीडियम की बुक में किया था ग्रेबन और हॉर्स्ट। तो जो नीचे है उसे हम कहते हैं ग्रेबन और हिंदी में बात करते हैं उसे कहते हैं द्रोणिका। क्या कहते हैं, ग्रेबन को कहते हैं द्रोणिका और हॉर्स्ट को कहते हैं उत्खंड। ये बात आप ध्यान रखें। बात करते हैं आगे, यूरोप की जो राइन घाटी है ना, यूरोप की राइन घाटी और वॉसगेज पर्वत जो है आपके, ये आपके पर्वत तंत्र के उदाहरण है। इसी तरह के हॉर्स्ट और ग्रेबन के ये आपके उदाहरण है। एटलस में ये कह रहे हैं कि दिए गए विश्व के मानचित्र में आपको ये सारी चीज़ें देखनी है, भू आकृतियों के कुछ उदाहरण इसी तरह से और भी आपको पता लगाने हैं, ठीक है। चलते हैं, बात करते हैं ज्वालामुखी की। ज्वालामुखी जो है वो क्या है, पर्वत जो आपके ज्वालामुखी जैसे फट के बाहर आया और उससे जो पर्वत बने उसे हम कहते हैं ज्वालामुखी पर्वत। तो ज्वालामुखी पर्वत ज्वालामुखी क्रियाओं के कारण बनते हैं, वेरी इजी। अफ्रीका का माउंट किलिमंजारो इसका उदाहरण है, जापान का फूजियामा इसका उदाहरण है, ठीक है जी। तो फूजियामा और माउंट किलिमंजारो याद रखना, Mount Kilimanjaro is in Africa. पर्वत जो है ना बहुत लाभदायक होते हैं, क्यों? क्योंकि पर्वत जल के संग्रहकार होते हैं। पर्वत में ही जल का संग्रह भी होता है, बहुत सी नदियों के स्रोत होते हैं, ये यहाँ से नदियाँ निकलती हैं पर्वतों से। और इन्हीं में जो हिमानियाँ होती हैं जब वो पिघलती हैं तो फिर वो मतलब पिघल के जब आपका क्या करती हैं तो ये नदियाँ बनती हैं। जलाशयों के जल को लोगों तक पहुँचाया जाता है, क्यों? क्योंकि ये पीने के योग्य होती है। पर्वतों के जल का उपयोग जो है ना सिंचाई और पन बिजली के उपयोग में भी किया जाता है। मतलब सिर्फ पीने के काम नहीं आता, आप सिंचाई के लिए भी यूज़ करते हैं और बिजली बनाने के काम भी करते हैं। नदी जो आपकी घाटियाँ है जिसे हम वैलीज कहते हैं या वेदिकाएं जो है, ये वेदिकाएं कृषि के लिए उपयुक्त होती है, ठीक है जी। किसके लिए? वेदिकाएं कृषि के लिए। पर्वतों से अलग अगर हम बात करें तो कुछ प्रकार की वनस्पतियां और जीव जंतु पाए जाते हैं पर्वतों में। मतलब सिर्फ यही नहीं कि पानी के काम आ रहा है, यहाँ पर आपको मिनरल्स भी मिलते हैं, यहाँ पर आपको तरह तरह की वनस्पति भी मिलते हैं, यहाँ पे आपके जीव जंतु भी पाए जाते हैं।
वनों से और हमें क्या मिलता है? तो वनों से हमें ईंधन मिलता है, इन्हीं वनों में हमें चारा है और यहाँ पर आप रहते भी हैं, आश्रय भी मिलता है। और कुछ और अगर हम उत्पादों की बात करें, जैसे कि आपको गोंद मिलता है, रेजिन मिलता है, ये सब चीज़ें आपको वनों से प्राप्त होती है। सैलानियों के लिए यानी टूरिस्ट के लिए पर्वतीय स्थान बहुत उपयुक्त होते हैं। वे पर्वतों की यात्रा क्यों करते हैं? क्योंकि पर्वतों आपको पता है बहुत सुंदर नज़ारा आपको देखने को मिलता है। और विभिन्न प्रकार के ना खेल भी यहाँ पर खेलते हैं, जैसे कि पैराग्लाइडिंग होती है, हैंग ग्लाइडिंग होती है, रिवर राफ्टिंग होती है। कुछ आपकी स्काइंग पर्वतों में प्रचलित खेल हैं। तो कुछ प्रचलित खेलों के नाम क्या है? Paragliding, hang gliding, river rafting और स्कीइंग। कह रहे हैं कि आप हिमालय में कुछ स्थित कुछ ऐसे स्थानों के नाम बता सकते हो जहाँ ये खेल खेले जाते हैं? तो अगर आप बता सकते हो तो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं। फिलहाल हम देखते हैं क्या हमारा कुछ छोटा, हाँ ये आपका जो ऊपर उठा हुआ हिस्सा है उसे उत्खंड कहते हैं, यानी कि हॉर्स कहते हैं। ये जो नीचे वाला इसे द्रोणिका भंश कहते हैं, यानी कि ग्रेबन कहते हैं। जो नीचे नीचे धंस गया उसे द्रोणिका कहते हैं। ओके, चलते हैं आगे। और यहाँ पर आपको ये एक बताया है, ये जैसे ज्वालामुखी ये यहाँ से निकला, ये फट के बाहर आ गया और इस तरह से ये जो जमा होता है तो उससे भी आपके क्या होते हैं, पर्वत बनते हैं। तो ये इस तरह से आपके ज्वालामुखी पर्वत बनते हैं। बात करते हैं पठारों की। अब पठार क्या है? देखिए जो आपका पर्वत है ना उसकी शिखर होती है, ठीक है, शिखर होगा, लेकिन जब आपकी शिखर इसकी घिस गई क्या, तो ये टेबल टॉप की तरह होगा, इसमें शिखर नहीं होता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं पठार। तो ध्यान रखिएगा, पठार होता तो उठा हुआ है लेकिन इसकी सपाट भूमि होती है, ठीक है, सपाट होता है ऊपर से। यह आसपास के क्षेत्रों से अधिक उठा हुआ होता है और इसके ऊपर भाग के मेज के समान, टेबल टॉप की तरह होता है, मेज के समान सपाट होता है। इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं पठार। किसी पठार के एक या एक से अधिक किनारे भी होते हैं जिनके ढाल खड़े होंगे, मतलब होगा ऐसे होगा और ये ऐसे होगा, तो इसकी ढाल ऐसे खड़ी होगी, ठीक है जी, ऐसे है, ऊपर सपाट है और ये ऐसे खड़ा है। ओके, किसी पठार के एक या एक से अधिक किनारे होते हैं जिनके ढाल खड़े होते हैं। पठारों की ऊंचाई जो है ना लगभग कुछ सौ मीटर से लेकर कई हजार मीटर तक भी हो सकती है। तो पर्वतों की तरह पठार भी नए या पुराने हो सकते हैं। भारत में अगर हम बात करें तो दक्कन के पठार जो है ना पुराने पठारों का उदाहरण है। कीनिया, तंजानिया, युगांडा जो है ये पूर्वी अफ्रीका पठार जो है वो वहाँ पर पड़ता है, कीनिया, तंजानिया, युगांडा का पूर्वी पठार। और ऑस्ट्रेलिया की अगर हम बात करें तो वहाँ का जो वेस्टर्न प्लेट्यू है ना, यानी कि वेस्टर्न पठार, इसके कुछ उदाहरण है। ऊपर से आपका जो तिब्बत का जो पठार है, यानी कि तिब्बतन प्लेट्यू जो है विश्व का सबसे ऊंचा पठार है, इसे रूफ ऑफ द वर्ल्ड भी कहा जाता है, जिसकी ऊंचाई जो है माध्य समुद्र तल से लगभग चार हज़ार से छः हज़ार मीटर तक है। किसकी हम बात कर रहे हैं? तो ये हम बात कर रहे हैं तिब्बत के पठार की। ओके, फिर हम बात करते हैं पठार की। अगर हम करें तो ये यहाँ पर एक आपको पठार दिखाया भी गया है, ये इस तरह से देख रहे हैं, इसका टेबल टॉप की तरह है। ओके, तो ये है आपका पठार। पठार बहुत उपयोगी होते हैं, क्यों? क्योंकि इनमें आपको मिनरल्स बहुत मिलते हैं, खनिजों की मात्रा ना यहाँ पर प्रचुर होती है। यही कारण है कि विश्व के बहुत से खनन क्षेत्र, यानी कि जहाँ पर खुदाई करके आप जो मिनरल्स निकालते हैं, पठारी भागों में स्थित है। अफ्रीका का पठार किस लिए फेमस है? क्योंकि वहाँ पर आपको सोना और हीरा भी मिलता है, खनन के लिए प्रसिद्ध है। भारत की अगर हम बात करें तो छोटा नागपुर पठार जो है ना आपका, लोहा, कोयला और मैंगनीज के लिए यहाँ पर मतलब भरपूर भंडार है आपकी छोटा नागपुर प्लेट्यू में। छोटा नागपुर प्लेट्यू से हम आगे चलते हैं। छोटा नागपुर प्लेट्यू कहाँ है? झारखंड में। बात करते हैं पठारी क्षेत्रों में बहुत से जलप्रपात भी आपको देखने को मिलते हैं, क्योंकि यहाँ नदियाँ ऊंचाई से गिरती हैं। देखिए पठार है, टेबल टॉप ऐसे है, अब यहाँ से जो नदी गिरेगी तो सीधे ढलान से ऐसे गिरेगी, तो यहाँ पर ना वाटरफॉल्स भी बहुत अच्छे बनते हैं। भारत में अगर हम बात करें तो छोटा नागपुर पठार पर स्वर्ण रेखा नदी पर हुंडरू जलप्रपात है और कर्नाटक में जोगफॉल जलप्रपात काफ़ी फेमस है। जलप्रपात कौन सा? जोगफॉल कर्नाटक में, और हुंडरू कहाँ पर है? तो ये आपका स्वर्ण रेखा नदी पर है। छोटा नागपुर पठार यानी ऑब्वियसली झारखंड में इस प्रकार के जलप्रपातों के लिए उदाहरण है। लावा पठार होते हैं। अब ये जो लावा से के से जो बनते हैं ना पठार, वो होते हैं आपके लावा पठार। तो काली मिट्टी यहाँ पर प्रचुरता में मिलती है और काली मिट्टी काफ़ी उपजाऊ होती है, खेती के लिए काफ़ी अच्छी होती है। कई पठारों में तो आपको रमणीय स्थल मतलब घूमने के लिए काफ़ी अच्छे स्थान मिल जाते हैं, इसलिए पर्यटक वहाँ के लिए वो काफ़ी आकर्षित केंद्र होते हैं, मतलब बहुत बहुत से लोग वहाँ पर घूमने के लिए जाते हैं। तो अब जब हम पठार की बात कर चुके हैं तो नेक्स्ट चलते हैं मैदान पे। किस पे चलते हैं? मैदान। मैदान क्या है? सिंपल सी बात है, सपाट भूमि है, समतल भूमि है, बहुत बड़े भाग पर फैली होती है। सामान्यतः समुद्र तल से अगर हम इसकी हाइट की बात करें ना तो समुद्र तल से 200 मीटर तक से अधिक ऊंचे नहीं होंगे। तो 200 मीटर तक की जो हाइट होती है उसको हम क्या मानते हैं? तो उसको हम मैदान मानते हैं। कुछ मैदान काफ़ी समतल होते हैं, कुछ जो है उर्मिल या तरंगित हो सकते हैं, मतलब थोड़े से उबड़ खाबड़ से भी हो सकते हैं। अधिकांश मैदान जो है ना वो कौन बनाते हैं? तो नदियां और उनकी सहायक नदियां जो के द्वारा बनाए जाते हैं। अब नदियां पर्वतों के ढालों पर से नीचे की ओर बहती है और उन्हें अपरदित करती जाती है, मतलब घिसती हुई जाती है, और अपरदित करती हुई जो पथार मतलब पदार्थ अपने साथ लेके आती है ना, तो उनको बिछाती हुई जाती है नीचे की तरफ। तो जब ये ढलान पर बिल्कुल आएगी तो वहाँ पर जब ये इसको बिछा देती है तो ये अपने साथ वैसे लाई क्या क्या होती है, जैसे पत्थर, बालू, सिल्ट, ये सब लाती है और घाटियों में इसको बिछाती हुई जाती है। तो इन्हीं निक्षेपों से ये जो पत्थर, बालू, सिल्ट लेके आई थी, इससे क्या बनते हैं? तो आपके मैदानों का निर्माण होता है। सामान्यतः जो है ना ये जो मैदान आप देखिए, नदियाँ जो नदियाँ लेके आई है, कुछ पदार्थ जो लेके आ रही है, जैसे पत्थर, बालू, सिल्ट लेके आ रही है, तो ये काफ़ी ना उपजाऊ होता है। अब उपजाऊ होता है तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पर कृषि काफ़ी काफ़ी अच्छी होगी। और इसके साथ साथ ना अब क्योंकि ये सपाट हो चुका है तो यहाँ पर परिवहन के साधनों का निर्माण भी बहुत आसानी से हो जाता है। अब मैदान जो है ये विश्व में इसीलिए क्योंकि अब ये सपाट है, देखिए जल तो आपको मिल ही रहा है क्योंकि जल ही आपका जो है वो नदियां ही इनको बना रही है, तो जल आपका वहाँ पर है, सपाट भूमि है, रहने के लिए ईजी है। अब जल के साथ साथ जो निक्षेप लेके आई है वो और उनसे वो मैदान बना है, तो ऑब्वियसली बात है कृषि के लिए भी काफ़ी अच्छी ज़मीन होगी, तो खाने का भी सामान मिल गया, पानी भी मिल गया, समतल भूमि मिल गई, तो परिवहन के साधन भी आप यहाँ पर आराम से डेवलप कर सकते हैं। तो यहाँ पर ना वो लोग बहुत ज़्यादा मिलते हैं आपको, यानी कि जनसंख्या बहुत ज़्यादा भारी मात्रा में यहाँ पर आपके मैदानों में बसी होती है। अब नदियों के द्वारा बनाए गए जो कुछ बड़े मैदान एशिया और उत्तरी अमेरिका में पाए जाते हैं, तो एशिया में जैसे हम देखें तो गंगा ब्रह्मपुत्र जो जो आपका स्थान है, गंगा ब्रह्मपुत्र का जो आपका मैदान है, या चीन में अगर हम देखें तो यांगसे नदी का जो मैदान है, ये आपके बेस्ट एग्जाम्पल है जहाँ पर कि आपकी बहुत सारी जनसंख्या का घनत्व आपको देखने को भी मिलता है। अब मैदान है मनुष्य के रहने के लिए सबसे उपयोगी क्षेत्र है, बिल्कुल सही बात है। यहाँ जनसंख्या भी बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिल जाएगी, मकान बनाने के लिए भी आपके लिए ईजी होता है। तो ये समतल भूमि जो है ना प्रचुर होती है, अब बहुत ज़्यादा है तो आप हर चीज़ में इसका यूज़ कर सकते हैं। तो उपजाऊ मिट्टी के कारण ना ये भाग खेती के लिए भी काफ़ी अच्छा है। मैंने अभी आपको बताया भारत में जो गंगा का मैदान है ना, देश में सबसे अधिक जनसंख्या वाला क्षेत्र है, ठीक है।
आप देख सकते हो जैसे कि आपका यूपी, बिहार, बंगाल, यहाँ से जब आपका होगी ये निकलती है तो यहाँ पर आप देखते हैं ब्रह्मपुत्र की अगर हम बात करें तो जैसे कि आपका आसाम वाला रीजन है, तो ये सारे क्या है, काफ़ी आपकी जनसंख्या के घनत्व वाले रीजन है, है ना। बात करते हैं स्थल रूप और लोगों की। अब स्थल रूप जैसे विभिन्न है ना हमारे पास, तो मानव भी विभिन्न प्रकार के से जीवन यापन यहाँ पर हर जगह अलग अलग जगह पर अलग अलग तरह से जीवन यापन कर रहे हैं। पहाड़ों में अलग कर रहे हैं, मैदान पे अलग कर रहे हैं। तो कह रहे हैं कि पर्वतीय क्षेत्रों का तो जीवन काफ़ी कठिन होता है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन मैदानी क्षेत्र का जीवन पर्वतीय क्षेत्रों की तुलना में बहुत सरल होता है, है ना। मैदानों में फसलें आप उगा सकते हो, घर बना सकते हो, सड़कें बनाना आप ईजिली कर सकते हैं। पर्वतीय क्षेत्रों की तुलना में अधिक आसान होता है यहाँ पर, है ना, मैदानी क्षेत्रों में। तो विभिन्न प्रकार के स्थल रूपों पर रहने वाले लोगों के रहन सहन के तरीके में भी कुछ अंतर होता है, जैसे कि आ, कुछ अंतर तो आप बता भी सकते हो खुद भी। तो कह रहे हैं क्या अंतर है, आप ज़रा सोच के देखो। जैसे आपकी कभी कभी प्राकृतिक आपदाएं आती है, जैसे भूकंप आ गया, ज्वालामुखी आ गया, उद्गार आ गया, तूफान आ गया या बाढ़ आ गई, तो ये कुछ विनाशकारी चीज़ें हैं जो आती हैं और इन आकस्मिक घटनाओं की वजह से क्या होता है तो हमारी लाइफ भी काफ़ी खतरे में पड़ जाती है ना। तो इनके लिए हमें जागरूकता पैदा करने की ज़रूरत है। अब ये कह रहे हैं कि आपको ये भी पता होगा कि, कि कितने तरीकों से जल और स्थल को हम उपयोग में ला सकते हैं। इसका पता हम अपने आसपास के क्षेत्र से भी लगा सकते हैं। प्राय हम स्थल का उपयोग गलत तरीके से करते हैं। कैसे? जैसे उपजाऊ भूमि है, अब उपजाऊ भूमि है तो उसका तो मकान बनाकर तो आप उसको मतलब एक तरीके से गलत यूज़ कर रहे हो ना। जहाँ खेती होनी चाहिए वहाँ आपने मकान बना दिया है, तो सोचिए फिर कहाँ खेती होगी, लोगों को कहाँ से अन्न मिलेगा। तो हम क्या करते हैं, उसका गलत यूज़ कर रहे हैं। तो ये कह रहे हैं कि जैसे हम कूड़ा किसी भी भूमि पर या पानी में फेंक देते हैं तो उससे क्या होता है, हम पानी को अगर पानी में फेंक रहे हैं तो पानी को गंदा कर रहे हैं, भूमि में फेंक रहे हैं तो भूमि को दूषित कर रहे हैं। तो प्रकृति के इस महत्वपूर्ण वरदान का उपयोग हमें जिस प्रकार से करना चाहिए वो हम नहीं करते हैं। तो उपलब्ध भूमि केवल हमारे ही उपयोग के लिए नहीं है, हमारा ये कर्तव्य है क्या कि आज जो हम यूज़ कर रहे हैं इसके साथ साथ हम अपने आने वाली पीढ़ी के लिए भी इस पृथ्वी को सुरक्षित रखें, है ना। तो इसी का एक एग्जाम्पल दे रहे हैं कि हमें इसे सुरक्षित रखना चाहिए कि जैसे हमारा स्वस्थ स्वच्छ भारत मिशन है, तो स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क जो है वो निवास करता है, बिल्कुल सही बात है। स्वस्थ शरीर होगा तभी स्वच्छ पर्यावरण, विशेष रूप से जैसे साफ जल, वायु, स्वच्छ वातावरण जो है इसकी प्राथमिक आवश्यकता है। अगर आपको स्वस्थ रहना है तो आपको साफ जगह मिलनी चाहिए, साफ जल मिलना चाहिए, साफ वायु मिलनी चाहिए, साफ वातावरण मिलना चाहिए, तभी आप स्वस्थ रहेंगे। तो इन सभी प्राथमिक आवश्यकताओं को सभी लोगों को सुलभ कराने हेतु भारत सरकार ने क्या किया है, स्वच्छ भारत मिशन कार्यक्रम को चलाया है। बात करते हैं कि अब हमें क्योंकि आगे वाली पीढ़ी के लिए भी इसको सुरक्षित रखना है तो हमें इसके लिए कुछ कदम उठाने चाहिए, है ना। तो हमें क्या करना चाहिए, तो भूमि का अच्छे से यूज़ करना चाहिए, हमें उसको दूषित नहीं करना चाहिए, पानी को दूषित नहीं करना चाहिए, पानी का जो है लिमिटेड यूज़ करना चाहिए, जितनी ज़रूरत है उतनी यूज़ करना चाहिए, उसे वेस्ट नहीं करना चाहिए। जैसे गाड़ी धोने के लिए हम उसे यूज़ कर रहे हैं तो ये गलत बात है। और अभी अभी आपने एग्जाम्पल भी देखा क्या कि जैसे जहाँ पर आपको खेती करनी चाहिए वहाँ आप घर बना रहे हैं, तो इस तरह से ज़मीन को वेस्ट नहीं करना चाहिए। घर हमें ऐसी जगहों पर नहीं बनाना चाहिए जो कि आपकी कृषि के लिए भूमि है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा, पठा पर्वत, पठार और मैदान में आपको अंतर समझ में आया होगा। और अगर आपको अंतर समझ में आया है तो इन क्वेश्चंस को आप जल्दी से सॉल्व करें। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।